आपका इंग्लिश लिटरेचर CASTLE चैनल पे। आज हम जिनकी बात करने वाले हैं उनका नाम है Kurt Koffka. ये जर्मन साइकोलॉजिस्ट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग इनकी ज़िंदगी रही है। कहाँ से कहाँ ये पहुँचे, जर्मनी में पैदा हुए थे, उसकी कैपिटल बर्लिन में। हालांकि ये psychology वाला टॉपिक है, लेकिन इंग्लिश लिटरेचर में इसके एग्जाम में क्वेश्चंस भी आते हैं, क्योंकि इनकी जो थ्योरी है psychology की, द GESTALT PSYCHOLOGY, इस रिलेटेड थ्योरी से जुड़े हुए बात आती हैं और इसमें इससे जुड़ी कई सारी बातें आती हैं। और काफ्का जो है उनका काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है परसेप्शन के बारे में, हियरिंग इम्पेयरमेंट और ब्रेन डैमेज पेशेंट से जुड़ी हुई। तो काफ़ी ह्यूमन psychology से इनका अलग-अलग इंटरप्रिटेशन रहा है कि कैसे हम लर्निंग को बढ़िया बना सकते हैं। और GESTALT थ्योरी से ये डेवलपमेंट मेंटल psychology की तरफ गए थे। कैसे हुआ इनकी ज़िंदगी में ये सब चेंज, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात रही है। जर्मनी के पैदा हुए होने के बावजूद ये कैसे जुड़े, आगे हम देखते हैं इनकी पर्सनल लाइफ से, तो हम काफ़ी कुछ जान पाएंगे कि पैदा हुए जब ये बर्लिन में, इनके पिता जो है बहुत मशहूर लॉयर थे और इनके चाचा जी जो थे वो जज रहे। इनकी मदर जो है वो जूइश डिसेंडेंट थी, लेकिन अपने आप को प्रोटेस्टेंट कहती थी, मतलब क्रिश्चियनिटी में मर्ज कर लिया था इन्होंने। इन्होंने जब शादी करी काफ्का जी ने, तो वो भी एक रिसर्चर रहे हैं, रही हैं मीरा, उनसे इनकी शादी हुई थी। इन्होंने डाइवोर्स ले लिया और सेकंड मैरिज उनकी एलिजाबेथ से हुई, जो पीएचडी कर रही थी। और फिर उन्होंने डाइवोर्स लेके वापस अपनी पहली बीवी से मीरा से शादी कर ली और फिर उनसे वापस डाइवोर्स ले लिया और फिर अपनी दूसरी बीवी जिन्होंने, जिससे उन्होंने डाइवोर्स ले लिया था एलिजाबेथ, उससे वापस शादी कर ली। तो आप देख सकते हैं कि पहली बीवी से शादी करने के बाद उनसे तलाक लिया, दूसरी बीवी से शादी करी और फिर वापस तलाक लेके दोनों बार अपनी दोनों ही छोड़ छोड़ी हुई पत्नियों से ली। तो आप समझ सकते हैं कि कहाँ से इनकी मेंटल psychology जा रही है, हालांकि इनकी कोई बच्चे नहीं थे। अब बात करते हैं, ये जानना काफ़ी ज़रूरी था कि इनका psychology में क्या इंटरेस्ट है। GESTALT थ्योरी के बारे में हम अलग से पढ़ेंगे क्योंकि उसकी काफ़ी डिटेल वर्जन आती है। ये इनके अंकल जो थे वो बायोलॉजिस्ट थे और उनका फ़िलासॉफी और साइंस में इंटरेस्ट था। और ये क्योंकि जर्मनी से थे तो इनकी जर्मन अच्छी थी, लेकिन इंग्लिश इनकी अच्छी नहीं थी। लेकिन क्योंकि इनकी गवर्नेंस जो थी वो इंग्लिश थी, उन्होंने शुरू से इनको इंग्लिश में इन्वॉल्व किया और ऐसे करके धीरे धीरे ये इनका इंटरेस्ट जो है वो बढ़ता गया। यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबर्ग में इनका सिलेक्शन हो गया था स्कॉटलैंड में। वहाँ से इनकी फ्लुएंसी बहुत अच्छी हो गई इंग्लिश की और धीरे धीरे उन्होंने SPSYCHOLOGY में पीएचडी अर्न की और इनकी थीसिस थी experimental investigations of rhythm. English इनकी अच्छी हो गई थी और अपनी GESTALT थ्योरी को उन्होंने वाइड स्प्रेड किया, उसको एक्सप्लेन किया यूनिवर्सिटी ऑफ फ्रैंकफर्ट में। इनके कई और डिटेल थे दोस्त जिनके उनकी हेल्प करी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान भी ये काम करते रहे, Berlin school of experimental psychology के पार्ट रहे। फिर यूनाइटेड स्टेट्स गए, वहाँ पे कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में ही विजिटिंग प्रोफेसर रहे। इनकी थ्योरी को वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेंस मिला। फिर ये मैसाचुसेट्स गए, जो कि सबसे मशहूर माना जाता है यूनिवर्सिटीज़ में से एक वहाँ की। वहाँ पे भी इनका आखिरी समय बीता। तो काफ़ी इन्होंने एक्सपेर घूमा और डायग्नोस हुए। और अब बात करते हैं मेन इनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है, जिन्होंने उनका वोल्फगैंग कोहलर के साथ काम किया और मैक्स वेदमर के साथ उन्होंने काम किया अपनी GESTALT मूवमेंट के ऊपर, वो ही बहुत ही मशहूर है ये। और ये धीरे धीरे वाइड स्प्रेड हो गई एंड ये खास उसके चेयरपर्सन माने जाते हैं इस SPSYCHOLOGY के। और इनकी बुक के contributions to the psychology of GESTALT बहुत मशहूर रही है। अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट जो हैं उन्होंने इसको खास जगह दी 1922 में। 1922 एक बहुत ही खास साल माना जाता है क्योंकि इस साल बहुत ही ज़्यादा थ्योरीज निकली, बुक्स निकली लिटरेचर से जुड़ी हुई। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये साल माना जाता है। और काफ्का का ये कंट्रीब्यूशन GESTALT PSYCHOLOGY के लिए साइकोलॉजिकल सब्जेक्ट्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर जब इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया प्रिंसिपल्स ऑफ GESTALT PSYCHOLOGY, ये GESTALT ग्रुप में आई, मेंबर्स में व्यूज़ करी गई। आप जब इसकी डिटेल में जाएंगे, हालांकि बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये SPSYCHOLOGY का पार्ट है, लिटरेचर का नहीं, बट काफ़ी ज़्यादा इसमें लर्निंग को स्ट्रेस किया गया है। तो लैंग्वेज टीचिंग में इसका खास है और आप किसी को पढ़ा रहे हैं तो आपको उसकी SPSYCHOLOGY के ऊपर जाना पड़ेगा। तो किस तरह से हम लर्निंग को बेटरमेंट बना सकते हैं, कैसे अलग-अलग टेक्निक यूज़ कर सकते हैं अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए और आप नॉलेज को बढ़ाने के लिए, तो उसमें नेचुरल अकरेंसेस का यूज़ किया गया, नेचुरल टेक्निक्स का, तो लर्निंग को यूज़ किया गया है, लैंग्वेज का यूज़ किया गया है, इसीलिए इसको इंग्लिश में यूज़ हो जाता है और एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन जुड़े हुए आते हैं। इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स थे चाइल्ड डेवलपमेंट को लेके, आप कैसे उस चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं ऑब्जेक्ट्स का यूज़ लेके, नेम का यूज़ लेके, इसको खास इसमें डेवलपमेंटल SPSYCHOLOGY में यूज़ किया, आपका माइंड को कैसे डेवलप किया, और काफ़ी ज़्यादा इनका कंट्रीब्यूशन रहा है इस केस में। That's all for today. I hope आपको आइडिया मिल गया होगा काफ़ी हद तक।
कि कैसे आप हेल्प कर सकते हैं। किताबें पढ़ते रहिए, अपने व्यूज़ शेयर करते रहिए। ज़्यादा से ज़्यादा हम आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।